हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन जितने भी सारे वीडियोज़ हैं उन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, ज़रूर उनको अच्छे तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम अगर विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करना, उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो यहाँ पे कर सकते हो। इसका लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले शुरुआत करेंगे अमेरिकन बाजार से। तो अमेरिकन बाजार आज भी बहुत ही अच्छा खासा भागते हुए देखने को मिल रहा है। 200 पॉइंट की तेजी अमेरिकन बाजार में भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। पाँच दिन के अगर मैं चार्ट पैटर्न के ओपन करूँ तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जो गिरावट देखने को मिली थी वो रिकवर होकर अभी हम लोग को अमेरिकन बाजार ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो एक महीने का जैसा परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा था वैसा ही अमेरिकन बाजार वापस हम लोग को कमबैक करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो अमेरिकन बाजार का ऐसा ही पॉजिटिव चलना बाजार के लिए भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव साबित हो सकता है। उसी के चलते अगर हम लोग यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ट्वेंटी थर्ड दिसंबर, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों नेट सेलिंग ही देखने को यहाँ पे मिली है, बट वो जो बिकवाली वो कंपैरेटिवली हम लोग को कंट्रोल में देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, आज आप देख सकते हैं लगभग 270 करोड़ की हम लोग को नेट बिकवाली यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर से देखने को मिल रही है, जो कि इसके पहले अगर आप चेक करोगे तो हज़ारों में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी। सो, यहाँ पे देखना पड़ेगा कि क्या कल के दिन भी फॉरेन इन्वेस्टर का जो ये नेट सेलिंग वाला जो रवैया है वो क्या कंटिन्यू रहेगा। अगर हाँ तो क्या उसका जो साइज़ है वो सेम ऐसा ही हम लोग को कम देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। अगर ऐसा रहेगा तो हम लोग कह सकते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टर शायद से देखिए लगातार तो वो बेचते नहीं रहेंगे, कभी तो उनको कमबैक यहाँ पे करना है। सो क्या वो कमबैक करेंगे तो इसके ऊपर बाजार का फोकस रहने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें रिलायंस इंडस्ट्री, अगर आपके पास यहाँ पे मतलब जो भी कमेंट्स आते हैं उससे हिसाब से कहना चाहूँगा, अगर आपके पास है ज़रूर यहाँ पे कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। खास करके आप सभी लोगों को पता है जो अमेजॉन फ्यूचर रिटेल से रिलेटेड हम लोग को जो केस यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा था, फ्यूचर कूपन का, फ्यूचर रिटेल नहीं, तो वहाँ से कोई उम्मीद की किरण देखने को यहाँ पे मिल रही है। बात करें फ्यूचर रिटेल की तो आप देख सकते हो जो तेज़ी थी न्यूज़ का इस्तेमाल यहाँ पे हो चुका है, अभी हम लोग को यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। सो यहाँ पे क्या सीखने को मिला हम लोग को, सीखने को यही मिला है दोस्तों कि ये प्योर ट्रेडिंग वाला स्टॉक है, इन्वेस्टमेंट वाला नहीं। इन्वेस्टमेंट मतलब कौन सा स्टॉक होता है जहाँ पे हम लोगों को कुछ मतलब वेल्थ क्रिएशन नजर आए। यहाँ पे तो सर्वाइवल की बातें हैं। हाँ, एक बार अगर इनका सर्वाइवल फिक्स हो जाए तब जाके हम लोग कुछ इसके बारे में विचार कर सकते हैं। अभी फिलहाल ये सिर्फ ट्रेडिंग वाला मटेरियल है। तो आप देख सकते हैं न्यूज़ आने के बाद बहुत अच्छा खासा तेजी लेके आए एंड उसके बाद अभी धीमे धीमे करके हम लोग को ट्रेडर एग्जिट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ये लर्निंग वाला पॉइंट है जो कि आप लोगों ने सीखना चाहिए, चाहे वो फ्यूचर रिटेल हो, फ्यूचर लाइफस्टाइल हो या फिर फ्यूचर एंटरप्राइज हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें पेटीएम की, तो पेटीएम आप सभी लोगों को पता है बहुत ही हाईली ओवर वैल्यूड IPO हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था एंड मार्केट ने ऐसा उसको सबक भी सिखाया, आप देख सकते हो बहुत ही हायर लेवल से हम लोग को पेटीएम भी लगभग 20-30% के आसपास गिरते हुए देखने को मिला है। कंपनी खराब नहीं है बट नो डाउट कंपनी को पहले थोड़ा बहुत प्रॉफिट के करीब आना चाहिए, ब्रेक इवन के करीब तो आना ही चाहिए। ग्रोथ तो है, मतलब अगर हम लोग रेवेन्यू की बात करें तो ग्रोथ तो ज़रूर नज़र आता है, बट प्रॉफिट भी तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तो वो भी तो दिखनी चाहिए। सेम जोमेटो से रिलेटेड यहाँ पे जो दाव खेला जा रहा है तो वो कंपनी के ग्रोथ के ऊपर, एंड ग्रोथ की अगर मैं बात करूँ नो डाउट रेवेन्यू के ऊपर फोकस रखा जा रहा है कि क्या कंपनी का बिजनेस बढ़ रहा है कि नहीं। अगर कंपनी का बिजनेस बढ़ रहा है तो नो डाउट कल जाके कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट भी मैनेज कर सकती है, बट फिलहाल कंपनी के एक्सपेंसेस भी उतने ही प्रोपोर्शनेट में बढ़ रहे हैं, जो कि कंपनी के लिए आगे आने वाले जो प्रॉफिटेबिलिटी को अचीव करने का जो टारगेट रहेगा वो उसको और भी डिले कर सकता है। सो जोमेटो, पेटीएम, ये सारे अभी क्वार्टर थ्री के नंबर आएंगे, उसको आप लोगों ने देखना है, बिना सोचे समझे कोई भी डायरेक्टली स्टंट नहीं करना है। पिडिलाइट बहुत सुंदर कंपनी, अच्छी कंपनी, जरूर कंटिन्यू करना। ये तो मतलब निफ्टी फिफ्टी के लायक वाली कंपनी अभी तक तो कभी आई नहीं है, नॉमिनेशन तो बहुत बार हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें आईटीसी, आईटीसी वही स्टॉक है, थोड़ा बहुत जंप कर लेता है, देन अगेन नीचे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलता है। एटलीस्ट आईटीसी के थोड़े से नंबर्स ना थोड़ा मतलब बियॉन्ड इमेजिनेशन आने चाहिए, जै-, जैसे कि हम लोग बोलते हैं ना कि हाँ पता है कि ऐसा ऐसा नंबर आता है, थोड़ा सा कुछ ज़बरदस्ती अगर आ गया तो फिर हम लोग कह सकते हैं कि आईटीसी में हम लोग को परफॉर्मेंस बेस यहाँ पे जंप देखने को यहाँ पे मिल सकता है। अभी तक के जितने भी नंबर्स हैं बुरे नहीं थे, बट इतने भी सुपर डुपर हिट भी देखने को नहीं मिले थे, ओके ओके नंबर्स हम लोग को देखने को मिलते थे। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वैसे तो DEMERGER से रिलेटेड तो अभी तो हम लोग यहाँ पे होप छोड़ ही चुके हैं। BAJAJ FINANCE बहुत बढ़िया स्टॉक है, अभी तो ये बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल भी होता है, इजीली हम लोग को डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट की जंप गिरावट दोनों दिखाता है। अच्छी कंपनी, लॉन्ग टर्म के लिए बढ़िया एनबीएफसी है। नेक्स्ट अगर बात करें तो Hero MotoCorp, Hero MotoCorp two wheeler की भी दिग्गज कंपनी, निफ्टी फिफ्टी वाली कंपनी है। फोर्थ जनवरी 2022, यस नेक्स्ट ईयर की मैं बात कर रहा हूँ, हीरो मोटोकॉर्प अपने जो मॉडल्स है उनमें दो दो हज़ार रुपया बढ़ाने वाली, प्राइस बढ़ने वाले। सो हीरो मोटोकॉर्प से रिलेटेड अगर कोई बाइक प्लान कर रहा था तो फोर्थ जनवरी से पहले आप लोग प्लान कर सकते हैं, वरना दाम बढ़ने वाले। ये तो 2000 मतलब हर किसी के लिए नहीं, वो डिपेंड करता है मॉडल कैसा है, बट 2000 तो मिनिमम यहाँ पे हर मॉडल के ऊपर आप लोगों को इंक्रीमेंट तो देखने को मिलेगा। Stock Market में इस न्यूज़ को हमेशा वेलकम किया जाता है, जो कि आप देख सकते हो बाजार क्लोज होने से पहले आधे घंटे पहले ये न्यूज़ हम लोग को फ्लैश होते हुए देखने को मिली, तो ट्रेडर लोगों ने इसका फायदा जरूर उठाया। नेक्स्ट अगर बात करें CDSL, अच्छी कंपनी, बढ़िया कंपनी, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल भी नहीं। हैप्पीएस्ट माइंड सेम, ये भी आईटी की बहुत ही दिग्गज कंपनी, आगे ऑलरेडी हम लोग को अच्छे रिटर्न्स मिल चुके हैं एंड फ्यूचर में अगर हम लोग बात करें ये और भी अच्छे रिटर्न्स दिखा सकते हैं। आईटी कंपनी से अभी बहुत ज़्यादा उम्मीदें बढ़ चुके हैं, खास करके एसेंचर के अच्छे नंबर्स के बाद। सो हैप्पीएस्ट माइंड के लिए भी क्वार्टर थ्री बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग रहने वाले हैं। येस बैंक की बात करें तो दोस्तों मैं अगेन कह रहा हूँ ये लर्निंग वाला स्टॉक है, यहाँ पे अर्निंग के लिए जाओगे तो फिर मतलब बहुत ही ज़्यादा नुकसान आप लोगों का यहाँ पे हो सकता है। येस बैंक ने अभी तक अगर मैं बात करूँ ठीक है नंबर्स ओके ओके दिखाए, कंसिस्टेंसी मेंटेन होनी चाहिए। एक बार नंबर अच्छे आए थे, नेक्स्ट वक्त नंबर बहुत ही खराब आए थे, देन नेक्स्ट वक्त नंबर ओके ओके आए थे, तो इस तरीके के परफॉर्मेंस को बाजार बिल्कुल भी वेलकम नहीं करेगा। एंड खास करके ऐसी बैंक पे जिसका हिस्ट्री अगर आप देखोगे, मतलब जिसको बचाया गया है, आरबीआई का वो काम है, नो डाउट एक लिस्टेड बैंक है, तो यहाँ पे अगर किसी और भी बैंक में होता तो आरबीआई ज़रूर उसको बचाती है यहाँ पे, क्योंकि बहुत ही बुरा संकेत बाहर की बाजार में जाता है कि इंडियन लिस्टेड इंडियन बैंक यहाँ पे हम लोगों को डूबते हुए देखने को मिल रही है। सो इसका सिर्फ अस्तित्व हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बीच में अप, अप, अप्स एंड डाउन्स देखने को यहाँ पे मिलते रहेंगे, बट लर्निंग के लिए वो स्टॉक ठीक है। विप्रो की अगर बात करें, बढ़िया स्टॉक है, अभी भी हम लोग को अच्छी खासी तेजी यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रही है। सर आपने पीटी किया था, क्या वो टारगेट अचीव हुआ? नहीं, अभी बिल्कुल भी नहीं। यस, बट साढ़े पाँच परसेंट के आसपास के रिटर्न्स तो यहाँ पे बन चुके हैं। सो देखा गया तो साढ़े पाँच परसेंट भी कोई खराब रिटर्न नहीं है, बट ऑब्वियसली मेरा टारगेट साढ़े बारह का है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये अप्स एंड डाउन यहाँ पे चलते रहे। सो विप्रो के आने वाले नंबर्स के ऊपर भी मेरा फोकस यहाँ पे रहने वाला है। टाटा पावर बढ़िया कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी, आने वाले क्यू थ्री, ये सारे अभी दोस्तों नंबर्स के ऊपर अभी इनका अगला परफॉर्मेंस यहाँ पे डिपेंड करने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो IRCTC अच्छी कंपनी, अभी देखना है इनके आने वाले नंबर्स यहाँ पे कैसे रहेंगे। सर इनके रेवेन्यू में ड्रॉप आया था सेवेंटी परसेंट, तो दोस्तों वो न्यूज़ अभी की नहीं, वो पुराने जब कोविड आया था तभी का उन्होंने वो रिपोर्ट यहाँ पे सामने रखा हुआ है। सो अभी उससे आप लोगों ने कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं। जब कोविड स्टार्ट हुआ था तब से उन्होंने बताया कि कितना नुकसान किया था। अभी की बात करें तो उनका बिजनेस रिज्यूम हो चुका है, तो अभी की रिपोर्ट नहीं, वो पुरानी रिपोर्ट आप लोगों को दिखाई जा रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो T T M L, T T M L में अभी सर्किट है, सर कब खुलेगा किसी को भी नहीं पता। अब लोअर सर्किट अपर सर्किट ये तो डिपेंड करता है कि ऑपरेटर कब यहाँ पे ज़बरदस्त माल बाइंग कर लिए, अप्लाई कर देते, तब जाके वो चीज़ें होगी, वरना हर कोई यहाँ पे सेलिंग के लिए लाइन में अभी खड़े रहेंगे। ट्राइडेंट की यहाँ पे बात करें तो आप देख सकते हैं इतना गजब का जो तेज़ी था हम लोगों को देखने को मिला, एक तरफा तेज़ी ही था नो डाउट। जैसे मैंने आपको कहा था कि यहाँ पे आपको स्टेबिलिटी एक्सपेक्ट आप कर सकते हैं नो डाउट, एट हंड्रेड परसेंट के रिटर्न है, बट कंपनी के जो नंबर्स है वो खोखले नहीं है। हालांकि मैं आप लोगों को बार बार वार्न कर रहा था कि TTML में रिटर्न्स तो अच्छे मिल रहे हैं, बट वहाँ पे मतलब बोलते हैं ना पता नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो स्टेबिलिटी है ज़रूर, मतलब इतने तेज़ी के बाद भी सर्किट तो यहाँ पे भी लगे, बट कितने जल्द से हम लोग को रीओपन होते हुए देखने को मिले, क्योंकि वाकई में इसके जो रिजल्ट थे उसमें वो दम था। नो डाउट आने वाले क्यू थ्री के नंबर्स इनके लिए बहुत ही क्रूशल रहने वाले, क्योंकि बहुत ही हायर लेवल के एक्सपेक्टेशन ट्राइडेंट से यहाँ पे किए जाएंगे। इसके पहले क्यू टू के नंबर्स तो अफलातून थे, जो कि बाजार ने खुद अपर सर्किट के साथ उनका welcome किया था। PENNY STOCK की बात करें तो LLOYDS STEEL से रिलेटेड बहुत सवाल पूछे जाते हैं दोस्तों। PENNY STOCK ये अपर सर्किट है, अगेन कहना चाहूँगा ये अपर सर्किट में पार्टिसिपेट मत करो, कुछ हाथ में लगने वाला है नहीं। रोज ऑर्डर लगाओगे रिजेक्ट हो जाएगा, एंड जिस वक्त शेयर मिलेंगे उस वक्त टॉप लेवल पे मिलेंगे, फंस जाओगे। मैं बार बार कह रहा हूँ बहुत ही बुरी तरीके से फंस जाओगे यहाँ पे, तो आपकी मर्जी है यहाँ पे जाना है कि नहीं। ऊर्जा ग्लोबल भी हम लोगों का दो रुपये का स्टॉक था, अभी तो पंद्रह सोलह तक यहाँ पे आ चुका है। अगेन कह रहा हूँ यहाँ पे सीखने वाली ये स्टॉक है दोस्तों। मैं ये भी कहना चाहूँगा आज भी मेरे पोर्टफोलियो में इसके छोटे मोटे क्वांटिटीज पड़े हुए सिर्फ लर्निंग पर्पस के लिए। कल अगर ये स्टॉक जीरो भी हो गया ना, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो लर्निंग पर्पस के लिए ऐसे स्टॉक में हम लोग स्टडी करते रहते। सुजलॉन एनर्जी ये भी मतलब ये दोस्तों ये सारे PENNY STOCKS है, यहाँ पे कोई ज़्यादा फ्यूचर नहीं है। ये तो ऑपरेटर मतलब जितना चाहे पैसा निकाल लेते, बाद में अप्स एंड डाउन्स करते रहते। रिटेलर्स हमेशा इनकी विकेट चलते रहते, आप इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न से भी अंदाज़ा लगा सकते हो, तो कोई बड़ा पूंजी मत फंसा लेना। MOTHERSON SUMI से रिलेटेड पॉजिटिव न्यूज़ सामने आ चुकी है। DEMERGER से रिलेटेड यहाँ पे एनसीएलटी में आप सभी लोग पता है चीज़ें चल रही थी, तो एनसीएलटी से इनको यहाँ पे DEMERGER के लिए अप्रूवल यहाँ पे मिल चुका है। सो अच्छी बात है, वैसे तो मिलने वाला था MOTHERSON SUMI अच्छी कंपनी, कोई गड़बड़ नहीं है, बट खास करके न्यूज़ हम लोग को आफ्टर द मार्केट देखने को मिली है। तो देख लेते हैं कल MOTHERSON SUMI में इसका कोई वेलकम किया जाता है या नहीं। ट्रेडर लोग जरूर इसका वेलकम यहाँ पे चाहे तो इस मतलब न्यूज़ का बहाना ही चाहिए होता है, तो ज़रूर इसका वेलकम यहाँ पे किया जा सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यहाँ पे एक के बदले दस शेयर मिलने वाले हैं। सर क्या करें यहाँ पे? तो दोस्तों पहले तो आप देख सकते हैं ए एस एम वाली कंपनी एंड सात रुपये का स्टॉक है। यहाँ पे ऐसे स्टॉक में आप लोगों ने फंसना नहीं चाहिए, बहुत ही डेंजरस रहते हैं। यहाँ पे ऑपरेटर पूरी तरीके से एक्टिव रहते हैं, सिर्फ न्यूज़ आ गए एक के बदले दस शेयर, एक के बदले पाँच शेयर, डेली बेसिस के ऊपर इससे ऐसे कमेंट्स रहते हैं, इसलिए मुझे न्यूज़ कवर करना पड़ता है। अगेन कह रहा हूँ, प्लीज़ ऐसे स्टॉक्स में मत फंस लेना, बहुत ही बुरी तरीके से हालत आप लोगों के यहाँ पे हो सकती है। देन अगर हम लोग जाते जाते अगर हम लोग बात करें तो Supriya Lifescience, इसका भी आज के दिन हम लोग को अलॉटमेंट मिलने वाला था, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना। अगर आपने अप्लाई किया होगा तो एसबा के थ्रू किया होगा तो आप लोगों को शायद से मतलब मैसेज भी आ जाता है डेबिट हुआ है कि नहीं। अगर किसी को आया तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आप लोग यहाँ पे बता सकते हो। सबसे पॉपुलर सवाल यही पूछा जाता है, सर IPO लगा है क्या करें? देखिए मुझे IPO लगेगा तो मैं मेरा मतलब स्टैंड बिल्कुल क्लियर है कि पहले listing gain, then quarter three के आने वाले नंबर्स चेक करो, नंबर अच्छे लगे तो वापस री एंटर करो, राइट। तो ये मेरा खुद का फॉर्मूला है। कोई भी IPO मुझे लगे यहाँ पे, जितने भी अगर लगे, मैंने सारे के इसमें सिर्फ लिस्टिंग गेन कैरी किया है, उसके बाद नंबर्स में चेक करूँगा, अगर मुझे री एंटर करना है तो मैं कर लूँगा, राइट। तो ये चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे चेक करनी, ये मेरी स्ट्रेटेजी है, आपकी स्ट्रेटेजी डिफरेंट हो सकती है। सो जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे सारे कवर कर लिए। जाते जाते एक बार अमेरिकन बाजार के वापस दर्शन कर लेते, रिफ्रेश कर लेता हूँ यहाँ पे कितना चल रहा है। चलो 220 चल रहा है, अच्छी है। अगर ऐसा ही चला रहा तो कल के दिन हमारे मार्केट के लिए भी थोड़ा सा पॉजिटिव पुश यहाँ पे मिल सकता है। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much. So we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।